जिन पाँच लोगों ने दिशासालियान की डैथ वाली नाइट वो पार्टी अटेंड की थी उन्हीं पाँच लोगों ने और उसके साथ एक और जन्ने मिलके सुषान सिंग राजपूत के घर पर भी पार्टी की थी उनकी डैथ के एक नाइट पहले ये दावा किया है सुशान सिंग राजपूत के दोस्त और उनके कोरियोग्राफर गणेश हिवारकर ने एक नाशनल न्यूस चैनल से बात करते हुए बताया कि संदीप सिंग का जो खास असोसियेट है उसने गणेश को उन सभी पांच लोगों के नाम बताए हैं और उसी ने बताया है कि पांच लोगों ने दिशा की पार्टी को अटेंड किया था और उसके बाद यही पांच लोग एक और परस्नालिटी के साथ सुशान सिंग राजपूत के घर गए थे 13 जून को उनकी डेथ के एक रात पहले इन पांच लोगों के अलावा जो एक और शक्स सुश छेओ लोगों के नाम वो जानते हैं वो कौन लोग थे जो दिशा की पार्टी में मौझूद थे और वो कौन लोग थे जो सुशान के घर पर गए थे इन सब ही के नाम गणेश को पता है हाला कि इन नामों का भी खुलासा नहीं किया है क्योंकि केस की इंवेस्टिगेशन च नाम सुशान सिंग राजपूत के करीबी गनेश को अच्छे से पता है आपको बता दे कि संदीप सिंग सुशान सिंग राजपूत के डेथ वाले दिन काफी एक्टिव थे जो एरिया पूरा सील किया होता है पुलिस किसी को अंदर नहीं जाने दे रही ती सिर्फ सुशान की फैमिली को जाने की परमिशन थी उस एरिया में संदीप सिंग जाते हैं और वो सुशान का हर काम आगे बढ़कर करते हैं किसने संदीप सिंग को अथोरिटी दी किसने उनको ये पावर दी जबकि सुशान की फैमिली का ये दावा है कि वो तो संदीप सिंग को जानते ही नह ऐसे में संदीप सिंग कैसे पुलिस होने के बावजूद सब काम कर रहे थे और उनके घर के अंदर तक चले गए ये बात वाकई में बहुत ज़ादा सवाल उठाती है संदीप सिंग ने इनिशिली काफी मीडिया हाउसे में अपने इंटरव्यूज दिये और उन्होंने इस मामले को ठंडा करने की कोशिश की लेकिन अब संदीप सिंग कहा गायब है वो क्यों सामने नहीं आ रहे है और क्यों जब इतनी बात हो रही है तो संदीप सिंग चुप है जबकि जैसा उनका कहना है कि सुशान्त को वो स्ट्रगलिंग डेश से जानते हैं तो उनके दोस्त के लिए ही जस्टिस की कामना की जा रही है अंकीता लोखंडे जिनको लेकर संदीप ने बहुत बड़ा पोस्त लिखा था वो लड़ रही है तो फिर संदीप सिंग कुछ क्यों नहीं बोल रहे है कही इन पांच लोगों में संदीप सिंग का भी नाम तो नहीं